आप 24-25 लोग जितने भी यहाँ जुड़े हुए हैं काफ़ी पंक्चुअल हैं आप लोग। आपकी सीरियसनेस पढ़ाई की तरफ देखकर काफ़ी अच्छा लग रहा है। योगेश, केश कुमारी जी, करण, गोविंद मेहरा, मानवेंद्र सिंह, ठीक है, थैंक यू सो मच। आवाज़ आ रही है, वेरी गुड। जल्दी से हम वेट कर लेते हैं कि थोड़े और लोग यहाँ ज्वाइन हो जाएं, कम से कम 50-60 लोग तो रहे हैं। Good evening, good evening, good evening सबको। चलो इससे, अ, जब तक सब लोग आ रहे हैं तब तक हम लोग कुछ क्वेश्चंस के आंसर दो। जल्दी मुझे बताओ कि स्टेट डांस कौन सा है, मध्य प्रदेश का स्टेट डांस कौन सा है, जल्दी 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 जवाब दो। Chetan Singh very good. Myra's diary very good. Rai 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 very good. अब ये बताइए कि स्टेट बर्ड कौन सी है, मुझे इंग्लिश और हिंदी दोनों का नाम बताइए। स्टेट बर्ड इंग्लिश और हिंदी दोनों में नाम बताइए। सिर्फ 40 ही लोग क्यों हैं क्लास में? कोई आप लोगों का ग्रुप वगैरह है तो वहां मैसेज करिए, बुलाइए लोगों को जल्दी से। मार्च नहीं है डांस, डांस मैंने क्या पूछा अभी आपसे अगला क्वेश्चन, शायद मैंने बर्ड पूछी ना, हाँ बर्ड बताइए, बर्ड बताइए, बर्ड फ्लाई कैचर। योगेश जी पूरा नाम बताइए फ्लाई कैचर का। दूधराज हिंदी में हो गया, वेरी गुड। इंग्लिश में पूरा नाम बताइए मुझे इसका क्या है। सिर्फ 48 ही लोग हैं क्लास में, क्लास को बढ़ाइए, बच्चे कहाँ हैं सब बाकी? इतना बोरिंग लग रहा है क्या ज्योग्राफी? कल तो 100-200 लोग देख रहे थे, आज कहाँ गए सब? Paradise fly catcher, very good, बहुत अच्छा जवाब दिया आप लोगों ने। अब मैंने आप लोगों से जिन लोगों से स्टेट डांस पूछा था और जो लोग मार्च रिप्लाई कर रहे थे उनके लिए स्टेट डांस हमारा मार्च नहीं है, स्टेट डांस राई है। और स्टेट ड्रामा की जब हम बात करेंगे तो ड्रामा मार्च है, ठीक है। अक्षत जी कह रहे हैं 50 स्टूडेंट हो गए, अब एकदम स्टार्ट कर दूं? ठीक है, 2-3 क्वेश्चंस और फिर स्टार्ट कर देते हैं। चलिए बताइए कि मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश के नाम से जाना जाता है, इसके अलावा 2-3 नाम और बता दीजिए किन किन नामों से जाना जाता है।
Govind ji thank you so much. अगर इंटरेस्टिंग लग रहा है आपको तो ज्योग्राफी यूजुअली बच्चों को इंटरेस्टिंग नहीं लगता है, अच्छी बात है अगर इंटरेस्टिंग लग रहा है तो। ठीक है, आप लोगों के कमेंट्स यहाँ पे पढ़ती रहती हूँ, बड़ा अच्छा लग रहा होता है। ठीक है, सोया प्रदेश, वेरी गुड। वीरेंद्र पटेल जी आपने बोला है सोया प्रदेश। विकास मौर्य, नदियों का मायका, दिव्या भदौरिया, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। काफी काफी नॉलेज, हाँ काफी काफी आप लोग पढ़ रहे हैं इस बार। ठीक है, 55 लोग देख रहे हैं, और लोग ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो लगता है उनको पसंद नहीं आ रही हैं क्लासेस। स्टार्ट करें कि नहीं करें? बीच बीच में क्वेश्चंस और लेते रहेंगे। ठीक है, बीच बीच में सॉइल पढ़ते पढ़ते थोड़ा बोर हो गए, मिट्टियां पढ़ते पढ़ते अगर थोड़ा बोर हो गए तो बीच बीच में हम क्वेश्चंस लेते रहेंगे। ठीक है, डन। स्टार्ट करें? स्टार्ट करें कि क्वेश्चंस और चाहिए? जल्दी बताइए, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चंस ले लेंगे। टाइगर स्टेट, नदियों का मायका, soya state, very good, heart of India. ठीक है ठीक है ठीक है। लेपर्ड स्टेट का मैं एक बार और कंफर्म करूंगी because tiger state तो है ही, क्योंकि इंडिया में सबसे ज्यादा टाइगर्स यहाँ पर ही मिलते हैं, मध्य प्रदेश में ही मिलते हैं। ठीक है, start the lecture, very good, एकदम सबने स्टार्ट the lecture हो गया। प्रियंका प्रजापति जी, हाँ मैंने मेल, काफी सारे मेल्स आए थे मेरे पास, मैंने कुछ मेल्स का रिप्लाई किया तो है, आ, बाकी अगर कोई और मेल्स पेंडिंग है तो मैं एक बार और देख लूंगी। एक बार यहाँ पे आ, आप लोग ईमेल आईडी डाल दीजिए फिर से, मेरा channelstudydive जो है जहाँ पे आप लोगों ने मेल किया हुआ है, कुछ लोगों ने, मैंने रिप्लाई करने की भी कोशिश करी है। ठीक है, तो एक बार यहाँ पे डाल दीजिए, फिर हम क्लास स्टार्ट करते हैं। और कुछ लोग मुझसे डिटेल में स्ट्रैटेजी वगैरह पूछ रहे थे, मैं उन सबका रिप्लाई करूंगी, अभी थोड़ा सा बिजी हूँ, जैसे ही फ्री हो जाऊंगी मैं रिप्लाई करूंगी। अदरवाइज मैंने पीपीटी और पीडीएफ जो पिछले दो क्लासेस का है वो टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दिया है। इन केस आप में से कोई टेलीग्राम ग्रुप पर नहीं है तो मुझे मेल कर दीजिएगा, तो मैं आपको पीपीटी और पीडीएफ भेज दूंगी। इस क्लास के बाद मैं ये पीपीटी भी आपको फॉरवर्ड कर दूंगी। ठीक है, Manvendra Singh, who gave MP the name heart of India? ये तो आपके जो यहाँ पे चैट में लोग हैं यही जवाब दे सकते हैं इसका। चलिए मानवेंद्र सिंह के क्वेश्चन का जवाब दीजिए कि हार्ट ऑफ इंडिया नाम किसने रखा था। ठीक है, Shefali ji thank you so much. Govind ji कह रहे हैं मैं Telegram Channel बना दूं।
मैं Telegram Channel बना दूं। अब पचास साठ बच्चों के लिए क्या Telegram Channel बनाऊंगी मैं अलग से? आप लोगों के पास बच्चे हैं कम से कम काफी ज्यादा, अगर हजार बच्चों के आसपास हैं तो बनाऊंगी अलग से पचास साठ बच्चों के लिए Telegram Channel. देखो योगेश जी ने जवाब दे दिया है, यहाँ पे काफी सारे लोग यहाँ जवाब दे रहे हैं जवाहरलाल नेहरू। देखिए जवाब मिल गया आपको। इसलिए मैं बोलती हूँ कि जब आप ये लाइव क्लास अटेंड कर रहे हैं तो एक पेन पेपर अलग से लेके बैठिए, apart from what I am teaching here. उससे क्या होगा कि यहाँ पे जो डिस्कशन हो रहा है उसमें जो फैक्ट्स आ रहे हैं वो फैक्ट्स आप नोट डाउन करते जाइए। उससे क्या होगा, एक फैक्ट लिस्ट। तो आज से हम एक काम करते हैं, आप सब एक काम करिए, ए फोर साइज पेपर दो चार उठा के बैठिए, ठीक है। जब हम यहाँ पढ़ रहे हैं बीच बीच में अगर आप लोग कुछ बात कर रहे हैं यहाँ पे या मैं कोई क्वेश्चंस पूछ रही हूँ, कुछ मत करिए, उसको यहाँ एक लाइन में एक फैक्ट वहां पे लिख लीजिए। उससे क्या होगा कि क्लास के बाद एटलीस्ट एक पेज आपका तैयार होगा। और मान लीजिए एक हफ्ते की भी क्लास अगर हो गई या दस दिन की क्लास हो जाती है तो दस पेज आपके पास तैयार है। दस पेज आपकी खुद की फैक्ट बुक, जो फैक्ट बुक जिसको हम बोलेंगे, दस पेज की फैक्ट बुक जो आपने खुद ने बनाई है वो आपके पास तैयार रहेगी। तो रिवीजन के टाइम पे वो दस पेज आपको ही पढ़ने हैं, आपने ही लिखा है, आपने ही नोट्स बनाए हैं, तो आपके पास वो चीज तैयार है और आपको ज्यादा रिटेन होगी। तो ये चीज करना शुरू करिए, ठीक है। ठीक है, चलो अब हम स्टार्ट करते हैं क्लास। ठीक है, अगर आप लोग साथ साथ में नोट्स भी बना रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। कुछ लोग जिनके पास टाइम नहीं है अगर नोट्स बनाने का, तो मैं यही पीडीएफ आप लोगों को जब भेजती हूँ तो इसी में ऐड कर लिया करिए कुछ पॉइंट्स अगर हैं तो, अलग से मत लिखिए पूरा, ठीक है। यहाँ पे आपको बने बनाए नोट्स तो मिल ही रहे हैं। संदीप जी आप नोट्स बना रहे हैं, कुछ और लोग भी नोट्स बना रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जिन लोगों का मन नहीं है नोट्स बनाने का वो इन पीपीटी और पीडीएफ को यूज कर लें, ठीक है। अब हम क्लास स्टार्ट करते हैं। सो, अभी हमने देखा कि हम लोग अभी पढ़ रहे हैं यूनिट थ्री। यूनिट थ्री में ये forest, forest produce, wild life की क्लास मैं बाद में लूंगी। कल हमने क्लाइमेट, ओ, ओ, कल हमने क्लाइमेट पढ़ लिया यहाँ पे, ठीक है। माउंटेन, माउंटेन रेंजेस बाद में पढ़ते हैं। क्लाइमेट की जब मैं बात करूं तो क्लाइमेट के अंदर एक सब टॉपिक आता है जिसे हम सॉइल बोलते हैं, ठीक है। मिट्टी के नाम से एक सब टॉपिक आता है जिसे हम यहाँ पे पढ़ते हैं, इस यूनिट थ्री के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा कुछ टॉपिक्स हैं जो थोड़े लंबे हैं, वो मैं बाद में करूंगी। आज की क्लास में हम सॉइल कवर करेंगे and I am pretty sure कि आप लोगों को सॉइल के बारे में सब कुछ पता है, ठीक है। कुछ स्पेशल मुझे आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है, तो यहाँ पे चीजें रिपीट होंगी। एंड अगर आप लोगों के पास कोई ऐसे फैक्ट्स हैं, देखिए मैंने आपको हमेशा बोला है कि जरूरी नहीं है कि आपके पास जो फैक्ट्स हो वो मुझे पता हो, मेरे पास जो हो वो आपके प, आपको पता हो। तो यहाँ पे फैक्ट्स लिखते जाइए, ठीक है। फैक्ट्स यहाँ पे आप चैट बॉक्स में लिखते जाइए। जो लोग चैट बॉक्स पढ़ रहे हैं, जो लेक्चर मेरा देख रहे हैं, वो साथ साथ में उसको नोट करते जाइए तो आपकी फैक्ट बुकलेट तैयार हो जाएगी धीरे धीरे। और भैया यहाँ पे सेवेंटी एट्टी लोग देख रहे हैं, लेकिन ट्वेंटी एटी लाइक्स हैं यार, कर दो थोड़ा लाइक, इतना बुरा नहीं पढ़ाती हूँ मैं, ठीक है। चलिए अब अगर हम यहाँ पे क्लाइमेट के अंदर एक सॉइल वाला टॉपिक अगर पढ़ेंगे, चेतन सिंह जी इनको यहाँ पे मेरा ईमेल आईडी चाहिए, कोई प्लीज यहाँ पे ईमेल आईडी लिख के भेज दीजिए, ठीक है। कोई, अ, प्रियंका आप भेज दीजिए प्लीज यहाँ पे ईमेल आईडी लिख के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, फिर से क्लास स्टार्ट होने वाली है। कुछ लोग काफी बोर हो गए होंगे मेरी इस बात से, लेकिन प्लीज इसको याद कर लो, प्लीज इसको दिमाग में बिठा लो कि कौन से डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर है, कितने डिस्ट्रिक्ट की किन किन स्टेट से बाउंड्री है। अलीराजपुर और झाबुआ तो अब याद हो गया होगा कि नहीं हो गया है, ठीक है। इसके बाद महाराष्ट्र से यहाँ पे, छत्तीसगढ़ से यहाँ पे, उत्तर प्रदेश से इतने, तो ये सारे आपको याद हो जाने चाहिए, ठीक है। अक्षत जी आप कह रहे हैं फॉरेस्ट में सॉइल आ जाएगा, मैं फॉरेस्ट में एक डिफरेंट तरीके से पढ़ाऊँगी, तो उसको मैं अलग से लूँगी। फॉरेस्ट, अ, फॉरेस्ट प्रोड्यूस और वाइल्ड लाइफ वाला जो चीज़ है मैं उसको कनेक्ट करते हुए चलूँगी, जहाँ पे हम national parks and wild life sanctuaries discuss करेंगे। तो इसलिए मैंने सॉइल वाला टॉपिक वहाँ पे नहीं उठाया है, यहाँ पे लिया हुआ है, ठीक है। I hope आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, <coughs> ठीक है। Yogesh ji thank you so much, thank you अगर आपको ये लेक्चर्स काफी हेल्पफुल लग रहे हैं तो, ठीक है। चलो अब ये मैप I hope यहाँ के अलावा आपके साइड में भी रखा होगा और आप उसको देख रहे हैं। सुबह उठ के भी किन, कुछ लोगों ने देखा होगा, I just hope कोई थोड़ी सी बात तो मानता होगा यार, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं सॉइल इन मध्य प्रदेश। मिट्टी की अगर बात करें हमारे प्रदेश में, मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें तो हम दो तीन, देखो यहाँ पे मैंने आपको जैसे कि बताया कि हम बिल्कुल फैक्ट्स की बात करेंगे, ये हमारी मेंस की क्लास नहीं है, प्री की क्लास है, प्री के एज इन क्रैश कोर्स वाली क्लास है। तो बिल्कुल जो क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है या तो थोड़ा घुमा फिरा के जो आ सकता है हम उसकी बात करते हैं, ठीक है। तो एकदम इसको फैक्ट की तरह याद करिए। अगर ये पीपीटीज आपने पढ़ ली तो आपके जो क्वेश्चंस आने वाले हैं प्री में वो हो जाएँगे। लेकिन एक और चीज, जैसा मैं रोज बोलती हूँ आपको कि प्लीज एमसीक्यूज लगाइए, ठीक है। तो अगर हम सॉइल की बात करें, अगर हम सॉइल से स्टार्ट करें तो फॉर्मेशन ऑफ सॉइल, अगर मिट्टी बनने की जो प्रक्रिया, जो प्रोसेस है, ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ सॉइल, उसको पेडोजेनेसिस नाम से जाना जाता है। पेडोजेनेसिस जो फॉर्मेशन है सॉइल का, that is known as pedogenesis, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये फैक्ट हो गया। इसमें मैं आपको क्या समझाऊं, इसमें मैं आपको कुछ नहीं समझा सकती, ये आपको एज अ फैक्ट लिख लेना है। अब फैक्ट बुकलेट अलग से में डालना है अगर तो वहां लिख लो, otherwise you can refer to the PDF, the PPT, ठीक है। इसके बाद स्टडी ऑफ सॉइल की अगर हम बात करते हैं, दीपक जी कह रहे हैं मैम आपका लेक्चर टाइम से पहले स्टार्ट हो गया, I am really sorry. ये लेक्चर उसमें सिक्स थर्टी मेंशन था, I know, but मेरी क्लास यूजुअली five thirty, five forty five around ही रहेगी, सिक्स थर्टी नहीं रहेगी। लेकिन आप लोग टेलीग्राम ग्रुप प्लीज एक बार चेक करते रहा करिए। एंड अभी आप लाइव लेक्चर यहाँ से शुरू कर दीजिए, पुराना वाला जो है वैसे ज्यादा कुछ स्टार्ट नहीं हुआ, हमने सिर्फ क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, हम यहीं से स्टार्ट कर रहे हैं मेजरली, ठीक है। सो यहीं, यहीं से क्लास स्टार्ट हो रही है, आप यहीं फोकस करिए, ठीक है। तो यहाँ फैक्ट्स की बात कर रहे हैं, formation of soil, pedogenesis, study of soil, pedology, logy, ठीक है। ये दो चीजें हो गई, ये दो फैक्ट्स हैं, ये याद कर लीजिए। अब सॉइल होती क्या है, मिट्टी होती क्या है, यार ये भी बताने की जरूरत है क्या आप लोगों को कि मिट्टी क्या होती है? नहीं ना, मिट्टी क्या होती है ये सबको पता है, लेकिन अगर मैं इसको टेक्निकली थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ तो बेसिकली अगर हम पृथ्वी की बात करें, अगर हम अर्थ की बात करें, तो अर्थ का सबसे ऊपरी जो लेयर होता है, ठीक है, अर्थ का जो ऊपरी वाला लेयर होता है उसमें जो वेदर्ड पोर्शन होता है, वेदर्ड अगर हम कहते हैं जो मिट्टी टूट जा, जो, अ, पत्थर वगैरह टूट जाते हैं, ठीक है, वो जो ऊपरी जो, अ, लेयर होती है that is called as soil, उसे हम मिट्टी के नाम से जानते हैं, ठीक है। It is the upper most. अब सॉइल यार एकदम नीचे जाके तो नहीं मिलेगी ना, ऊपर मिल जाती है, पेड़ पौधे यहीं पर लगते हैं, तो अपर मोस्ट लेयर हो जाती है। लेकिन अगर मैं बात करूं सब सॉइल की, देखो सॉइल ऊपर होगी तभी तो सब सॉइल नीचे होगी, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ फैक्ट्स दिए गए हैं, फैक्ट्स पे ध्यान दीजिए। सब सॉइल क्या है? अंडर सॉइल लेयर, मतलब सॉइल के नीचे, सॉइल के नीचे जो लेयर प्रेजेंट है that is your sub soil. और इस सब सॉइल में क्या होता है, इस सब सॉइल में क्या होता है, अगर मैं इस सब सॉइल में क्या होता है की बात करूं तो उसमें जो पत्थर, रॉक वगैरह टूट कर जो बनता है उसको हम सब सॉइल कहते हैं, ठीक है। तो ये सब जो टूटने से रॉक, पत्थर वगैरह, ग्रेवल्स वगैरह टूटने से जो बनते हैं उसको हम सॉइल, और जो नीचे वाला एरिया हुआ that is your sub soil, ठीक है। लेकिन अगर मैं देखूं कि अगर हम सॉइल को पढ़ें तो हम अगर इस फॉर्म में पढ़ें कि ये ऊपर वाला लेयर सॉइल हो गया, नीचे सब सॉइल आएगी, अगर मैं ऐसे पढ़ूं तो इसे हम बोलते हैं वर्टिकल, इसे हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल। तो अगर मैं वर्टिकल तरीके से पढ़ूं कि नीचे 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 जाने पे क्या-क्या हमको मिलेगा, इसको इस वर्टिकल सेक्शन, ये जो वर्टिकल इस तरीके से, इस तरीके से पढ़ने वाले सेक्शन को अगर हम बोलें so that is known as soil profile, ठीक है, that is known as soil profile. इसको हम क्या बोलते हैं? सॉइल प्रोफाइल बोलते हैं। आप लोग यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं? मैम लेक्चर का टाइम फिक्स कर दीजिए, थोड़ा सा टाइम दीजिए, अ, सिकेश जी मेरे को लेक्चर, मुझे लेक्चर का टाइम फिक्स करने के लिए थोड़ा अभी, बिज़ी हूँ, मैं जैसे ही पॉसिबल होगा मैं जल्दी से जल्दी उसको फिक्स कर दूँगी, अदरवाइज आप लोग कोशिश करिए Telegram Channel देखने की, ठीक है। जैसे ही आप टेलीग्राम का ग्रुप देखेंगे आपको अपडेट्स मिल जाएँगी वहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे दीपक सिंह को पता नहीं काफी खुश है यहाँ पे वो। इसके अलावा लोग मुझसे एमसीक्यू की बुक पूछ रहे हैं, मैं आपको, आप मुझे मेल कर दीजिए, मैं आपको टू द पॉइंट हर चीज का रिप्लाई करूँगी कि किससे रिलेटेड क्या एमसीक्यूज की आप बात कर रहे हैं, ठीक है। अ, दीपक कुमार जी, आपको पिछले क्लास की पीडीएफ नहीं मिली, पिछले क्लास की पीपीटी मैंने ग्रुप में डाली हुई है, आप देख लीजिए, ठीक है। सो सॉइल फॉर्मेशन के अगर हम फैक्ट्स की बात करें तो हमने यहाँ पे ये फैक्ट्स देख लिए कि ये क्या होता है, सब सॉइल क्या है, और सॉइल प्रोफाइल की अगर मैं आपको फोटो दिखाऊं, ये सॉइल प्रोफाइल है। देखिए ये सब आपको इतना डिटेल में नहीं जाना है होराइजन्स के बारे में, लेकिन सॉइल प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो ये सबसे, देखिए यहाँ पे पेड़ वेड़ है, ये एक लेयर है, ये दूसरी लेयर है, ये तीसरी लेयर है, तो ये जो लेयर्स के फॉर्म में है, ठीक है, हम इसको वर्टिकली पढ़ रहे हैं ना, ऊपर से नीचे की तरफ पढ़ रहे हैं कि ऊपर कौन सी लेयर, उसके नीचे, उसके नीचे, उसके नीचे कौन सी लेयर है, ठीक है। तो इसको हम सॉइल प्रोफाइल बोलते हैं, इसलिए इसके लिए जो वर्ड है that is vertical, इस वर्टिकल वर्ड को याद रखिए, ठीक है, कि हम वर्टिकली जब पढ़ते हैं, ऊपर से नीचे की ओर जब हम पढ़ते हैं, that is known as soil profile, ठीक है। सो ये हो गया आपका सॉइल का इंट्रोडक्शन, मिट्टी का इंट्रोडक्शन मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो टाइप्स ऑफ सॉइल देखिए कितने प्रकार की मिट्टियाँ हमें मध्य प्रदेश में, हम सिर्फ मध्य प्रदेश की यहाँ बात कर रहे हैं, तो अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूँ तो कितने प्रकार की मिट्टियाँ आपको यहाँ पे मिलती हैं। यहाँ पे, अ, याचिका सिंह मैम इंडिया की ज्योग्राफी भी पढ़ाएँगे आप, आप चाहती हैं तो पढ़ा दूँगी, नहीं चाहती हैं तो बता दीजिए, नहीं पढ़ाऊँगी, ठीक है। अ, मैम आपकी क्लास की टाइमिंग क्या है, नोटिफिकेशन नहीं आता। शिवम जी नोटिफिकेशन नहीं आता, टेलीग्राम ग्रुप पे मैंने डाला हुआ है, शायद आप ग्रुप ने, आपने ग्रुप चेक नहीं किया है, प्लीज एक बार देख लीजिए। अदरवाइज इसी, इसी टाइम के आसपास फाइव टू फाइव फोर्टी फाइव या सिक्स के बीच में मैं क्लास किसी भी तरह स्टार्ट कर ही दूँगी, ये मेरी कोशिश है, ठीक है। टाइप्स ऑफ सॉइल पर आ जाते हैं, इससे पहले मुझे बाकी लोग डांटे यहाँ पे, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ सॉइल में हम देख लेंगे कि एलुवियल सॉइल जिसे हम जलोढ़ मिट्टी के नाम से जानते हैं, ठीक है, रेड सॉइल जिसे हम लाल मिट्टी कहते हैं, ब्लैक सॉइल मतलब काली मिट्टी, लैटेराइट सॉइल जिसको हम हिंदी में भी लैटेराइट, लैटेराइट सॉइल कहते हैं, और मिक्स्ड सॉइल जिसे हम मिश्रित मिट्टी के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो एलुवियल हमारी जलोढ़ मिट्टी, ये लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लैटेराइट वाली लैटेराइट मिट्टी और मिक्स्ड मतलब मिश्रित मिट्टी, ठीक है, ठीक है। इसके बाद अगर तो यहाँ पे देख लीजिए कि ये रेड सॉइल है, ये ब्लैक सॉइल, ये एलुवियल सॉइल और लैटेराइट सॉइल। लैटेराइट सॉइल आप देख रहे हैं इसका कलर कितना डिफरेंट है, ठीक है, कितना ये मिट, मतलब ब्रिक वाला कलर होता है ना, ईंट जिसे हम बोलते हैं, ये उस टाइप का है। तो अगर हम आगे बढ़ें, ये हमने सॉइल प्रोफाइल देख लिया, अब हम ब्लैक सॉइल की बात करते हैं। देखो मैं फिर से बता रही हूँ, ये टू द फैक्ट है। अगर आपने ब्लैक सॉइल से रिलेटेड ये स्लाइड पढ़ ली तो आप ब्लैक सॉइल से रिलेटेड मैक्सिमम क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ बात करते हैं ब्लैक सॉइल की। ब्लैक सॉइल को किसी और, किसी ने मुझे यहाँ पे बोला कि आप एंड में लाइव चैट देखा करें। अगर मैं एंड में लाइव चैट देखूंगी तो मैं कैसे बीच बीच में जो क्वेश्चंस पूछे उसका आंसर दूंगी। अरे यार मेरा नाम नहीं है तो मेरा मैसेज ही नहीं पढ़ रहे मैम। नहीं, बी पॉजिटिव, मैं आपका <laughs> मैसेज पढ़ रही हूँ, पढ़ लिया मैंने आपका मैसेज, प्लीज बी पॉजिटिव। इतने सारे मैसेजेस आते हैं और फिर मुझे कुछ लोग यहाँ गुस्सा भी कर रहे होते हैं कि मैं पढ़ा नहीं रही हूँ, तो मुझे पढ़ाना पड़ेगा अभी, ठीक है। ब्लैक सॉइल की बात करते हैं। सो ब्लैक सॉइल के दो नाम हैं, हम सब जानते हैं, रेगुर मिट्टी, रेगुर सॉइल या ब्लैक कॉटन सॉइल। एक चीज जो बच्चे बच्चे को बचपन से पता है वो ये है कि इसे ब्लैक कॉटन सॉइल कहते हैं क्योंकि यहाँ पर कपास यानी कॉटन सबसे अच्छे से ग्रो करता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका ब्लैक कॉटन सॉइल। इसके बाद अगर मैं इसको रेगुर सॉइल बोला, ब्लैक कॉटन सॉइल बोला, इसके बाद वहां पे जो लोकल्स हैं इस एरिया में, ये जो मिट्टी जहां पाई जाती है, यहाँ पे लह-, रहने वाले जो लोग हैं, यहाँ के जो निवासी हैं, ठीक है, वो ओके, ठीक है, यहाँ के जो निवासी हैं, ये आप लोग की चैट मुझे समझ नहीं आ रही थी तो मैंने छोड़ दिया, ठीक है। सो, अ, यहाँ पे जो यहाँ के निवासी हैं ये उसको किस नाम से जानते हैं, भर्री या कन्हर, ये दो नाम हैं जिन नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है। अब इसकी विशेषताएं अगर मैं बताऊं, इसके फीचर्स अगर मैं आपको बताऊं तो ये है कि ये एक क्लेई टाइप की सॉइल है। क्ले समझते हैं, जैसे थोड़ा सा चिपचिपा अगर मैं बोल दूं, डीप और इम्परमिएबल। इम्परमिएबल मतलब अगर मैं मान, मान लीजिए कि ये सॉइल है, ठीक है, इस सॉइल में अगर मैंने एक बाल्टी पानी डाल दिया, अगर मैंने पानी इसमें डाल दिया, या मान लीजिए मैंने अपनी बॉटल से पानी डाल दिया इसमें, तो ऐसा नहीं होगा कि पानी ऊपर से एकदम नीचे जल्दी से पहुंच जाएगा, ऐसा नहीं होगा कि ये पानी सीधे नीचे पहुंच जाएगा, ठीक है। लेकिन वहीं पे अगर मैं रेत लूं, मिट-, अ, रेत जिसे कहते हैं ना, सैंड अगर लूं, अगर उस सैंड में मैं एक बॉटल पानी डाल दूंगी तो वो पानी जल्दी से नीचे चला जाएगा, मतलब सैंड परमिएबल है। लेकिन ब्लैक सॉइल जो है वो इम्परमिएबल है, मतलब उसमें पानी धीरे धीरे नीचे जाएगा, ठीक है। <clears throat> आकाश शर्मा जी आप लेट हैं आज क्लास के लिए, गुड इवनिंग, ठीक है। तो यहाँ पे पानी धीरे धीरे नीचे जाएगा, ये इम्परमिएबल है। तो अगर इसकी विशेषताएं, फीचर्स की मैं बात करूं तो क्ले, डीप और इम्परमिएबल हो गया, ठीक है। अब दो चीज याद रखनी है हमको कि जब ये सॉइल गीली है, जब ये मिट्टी गीली है और जब ये मि-, मिट्टी सूख जाती है, तो अगर मैं गर्मियों की बात करूं, जब ये मिट्टी सूख जाती है तो ये मिट्टी श्रिंक कर जाती है, तब इस मिट्टी का हाल ऐसा हो जाता है, ठीक है। ये मिट्टी सूख गई, इसमें ऐसे दरारें पड़ जाती हैं, ये मिट्टी सूख जाती है, इसका पूरा पानी जो है वो गर्मी के कारण निकल जाता है। तो जब ये ड्राई होती है तब ये मिट्टी सिकुड़ जाती है, लेकिन जब ये मिट्टी गीली होती है तब ये ऐसी होती है। देखो दोनों पिक्चर्स लगाई हुई है मैंने, जब ये, जब मिट्टी गीली है तो ये फूल जाती है और ये चिपचिपी स्टिकी टाइप की हो जाती है, ठीक है। बहादुर सिंह जी, मेरा नाम नीचे लेक्चर में ही लिखा हुआ है, kanupriya थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, दोनों के बीच में स्पेस नहीं है, kanupriya नाम है मेरा, ठीक है। गुड इवनिंग आप सबको। यहाँ ध्यान दीजिए अब जल्दी से कि अगर मिट्टी वेट है, मिट्टी गीली है तो मिट्टी फूल जाएगी और मिट्टी चिपचिपी हो जाएगी। अदरवाइज अगर मिट्टी ड्राई है, उसका पानी निकल जाता है गर्मी के कारण, तो मिट्टी सिकुड़ जाती है, ठीक है। ये दोनों चीजें इन दोनों पिक्चर्स में है। अगर आप पीपीटी से रिवाइज करेंगे तो आप बहुत इजीली इसको समझ जाएँगे कि ये दोनों फोटो यहाँ पे क्यों लगी है, ठीक है। अब अगर मैं इसके कलर की बात करूँ तो इसका कलर ब्लैक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये ब्लैक ही है, ये ब्लैक से ग्रे, भूरा कलर ब्लैक और उसके बीच में इसकी, इसका कलर आता है। देखिए जब ये सूख जाती है तो ये हल्के कलर की हो जाती है, जब ये गीली है तो ये एकदम ब्लैक है, ठीक है। तो ये इस रेंज में इसका कलर रहता है, ठीक है। आकाश जी कह रहे हैं वाटर होल्डिंग कैपेसिटी काफी ज्यादा है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी क्योंकि पानी इसमें धीरे धीरे नीचे जाता है तो ये काफी सारा वाटर होल्ड कर सकती है, ये काफी वाटर को होल्ड कर सकती है, को जो भी बोलते हैं, ठीक है। अगर मैं केमिकल कॉम्पोजिशन की बात करूँ तो देखिए मैंने आपके लिए ये जो स्लाइड्स बनाई है ये ऐसी बनाई है कि आप इसको रिविजन की तरह पढ़ें कि यस नो और लिटिल, मतलब केमिकल कॉम्पोजिशन में क्या है, क्या नहीं है और क्या कम मात्रा में है। ये मैं आपको इसलिए समझा रही हूँ कि बाद में ऐसा ना हो कि आप ये पीपीटी खोलें और आपको समझ ही ना आए कि यहाँ लिखा क्या है, ठीक है। तो केमिकल कॉम्पोजिशन की अगर हमने बात करी, सो यस मतलब इसमें क्या क्या है, इसमें है लाइम, इसमें है आयरन, मैग्नीशिया और एल्यूमिना, ठीक है। ये चार चीजें इसमें है, पर इसमें क्या नहीं है, इसमें क्या नहीं है, इसमें फॉस्फोरस नहीं है, इसमें नाइट्रोजन नहीं है और इसमें ह्यूमस नहीं है। ह्यूमस मतलब वो जो ऑर्गेनिक मैटर हम बोलते हैं ना कि, अ, पत्तियाँ वगैरह झड़कर जो ह्यूमस बनाती हैं, जो मिट्टी को अच्छा करती हैं, वो ऑर्गेनिक मैटर जो है वो इसमें नहीं प्रेजेंट है, ठीक है। और लिटिल मतलब क्या चीज इसमें कम मात्रा में, वो है पोटैश। एक बार इसको पढ़िए फिर से, तब तक मैं आपके यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, वैभव जी कह रहे हैं इसके तीन टाइप से आ रही हूँ, आगे आती हूँ मैं उस पे, ठीक है। तो यहाँ पे केमिकल कॉम्पोजिशन की हमने बात की, तो क्या है, क्या नहीं है और क्या कम है, ये याद कर लीजिए तीन बार पढ़ के, अभी क्लास में याद हो जाना चाहिए ताकि दोबारा बाद में अभी परेशान ना हो आप। और मेन क्रॉप्स की अगर हम बात करें तो बच्चा बच्चा जानता है, अभी मैंने आपको बताया कि ये ब्लैक कॉटन सॉइल है, तो भैया यहाँ कॉटन उगाओगे कि नहीं उगाओगे? मेन क्रॉप्स कॉटन, एक कॉटन है, एक सोयाबीन है। सोयाबीन है, जब हमने स्टार्टिंग में लेक्चर के देखा था तो एमपी को किस नाम से जाना जाता है, इसको हम सोया स्टेट कहते हैं, तो सोया तो ग्रो करेगा, ठीक है। तो ये सोयाबीन, वीट और कॉटन, कपास, सोयाबीन, वीट जो है ये यहाँ पर, ये यहाँ पर ग्रो करता है, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करें, so it's formed by basaltic rock. यहाँ पे बसाल्टिक रॉक से फॉर्म होता है। बसाल्टिक रॉक क्या होती है? अब देखो, जब वोल्केनो होता है, ठीक है, एक वोल्केनो जब फटता है तो उसमें से जो वोल्केनिक इरप्शन में से जो मैग्मा निकलता है, वो मैग्मा जब सूख जाता है, सूख तो नहीं बोलूँगी मैं उसको, जब जम जाता है, कुछ ऐसा समझ लीजिए, तो उससे बसाल्टिक रॉक के फॉर्मेशन से आपकी ब्लैक सॉइल बनती है, ठीक है। इसको मैं इतना हिंदी में नहीं समझा पा रही हूँ अभी, लेकिन अगर किसी को फिर भी डाउट है तो मेल कर देना, मैं कोशिश करूँगी कि उसको समझा दूँ हिंदी में। हिंदी में अब थोड़ा सा डिफिकल्टी आ रही है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं ब्लैक सॉइल के फीचर्स की बात करूँ तो मध्य प्रदेश में अप्रोक्सीमेटली 61%, 60% से भी ज्यादा लार्जेस्ट पार्ट जो है आपका मध्य प्रदेश का, that is, ma'am ये कॉम्पोजिशन सही है? हाँ कॉम्पोजिशन तो सही लग रहा है मुझे। बहादुर सिंह जी कह रहे हैं Kanu and Priya are two different names. नहीं यार, एक ही नाम है मेरा, kanupriya, ठीक है। बसाल्टिक रॉक जो है ये उससे फॉर्म होता है। मध्य प्रदेश का 61% जो एरिया है that is मतलब 61% ऑफ द सॉइल एरिया जो है that is your black soil, मतलब सबसे ज्यादा जो प्रेजेंट है that is your black soil. Black soil सबसे अधिक मात्रा में प्रेजेंट है, ठीक है। एंड हमारा जो एग्रीकल्चर एरिया है, देखिए ब्लैक सॉइल वाला एरिया अगर हम इंडिया के मैप में देखेंगे तो जो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात का जो कुछ एरिया जो यहाँ पर है that is mainly that area has black soil, and उसी एरिया में सबसे ज्यादा कॉटन ग्रो करता है, सबसे ज्यादा कपास ग्रो करता है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ तो महाराष्ट्र के बाद सबसे ज्यादा एरिया ब्लैक सॉइल का मध्य प्रदेश में है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है लास्ट पॉइंट, इसको जोर से पढ़िए, पड़ोसी को सुनाई देना चाहिए कि आप क्या पढ़ रहे हैं और किसकी क्लास ले रहे हैं, ठीक है। Main agriculture area under black soil MP में है एंड महाराष्ट्र के बाद मध्य प्रदेश ही है जहां पे सबसे ज्यादा है ब्लैक सॉइल, एंड एमपी का around 61% is your black soil, ठीक है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर मैं टाइप्स ऑफ ब्लैक सॉइल की बात करूं, कोई ऊपर पूछ रहा था, आकाश शर्मा बी पॉजिटिव, आप लोग अलग कुछ बजट बजट की क्लास चल रही है क्या यहाँ पे? चलिए छोड़िए। ब्लैक सॉइल की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो ब्लैक सॉइल के तीन टाइप्स हैं, तीन अलग-अलग प्रकार के ब्लैक सॉइल हैं। मतलब अभी हमने टाइप्स ऑफ सॉइल देखा, कितने प्रकार की मिट्टियाँ होती हैं। अब हम मिट्टियों के जब हमने ब्लैक सॉइल की बात करी, काली मिट्टी की बात करी, तो उसके अंदर हमने तीन और अलग प्रकार की मिट्टियों की बात करी, ठीक है, which is ये तीन है आपकी। This is your dark black soil, normal black soil and layered या shallow black soil. Black soil मतलब काली मिट्टी समझ रहे हैं ना, तो ये डार्क ब्लैक सॉइल, ये normal black soil and this is your shallow black soil. ठीक है, अब देखो बुक में पढ़ोगे तो पैराग्राफ पैराग्राफ फॉर्म में दिया रहेगा, इसको मैंने एक टेबल फॉर्म में आपके लिए कन्वर्ट किया। इस टेबल को अपने दिमाग में बिठा लो, आपको टाइप्स ऑफ ब्लैक सॉइल, उनके रीजन और उनकी क्रॉप्स याद हो जाएँगी। ठीक है, रीजन क्या है सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए सिर्फ ये है कि किस रीजन में किस प्रकार की काली मिट्टी मिलती है। अब अगर मैं नर्मदा सोन वैली की बात करूँ, देखो अगर मैं नर्मदा सोन वैली की बात करूँ या मालवा सतपुड़ा रेंज की बात करूँ, तो इस जगह पर आपकी डार्क ब्लैक सॉइल मिलती है। अब यार इतना आगे तक पढ़ चुके हैं हम लोग और एग्जाम इतना फास्ट में है, मुझसे मत पूछना कि नर्मदा सोन वैली कहाँ है, मालवा सतपुड़ा कहाँ है। यार इतना तो अब दिमाग में कहाँ नींद में भी पता होना चाहिए। ठीक है, नर्मदा सोन वैली और मालवा सतपुड़ा रेंज। ठीक है, <clears throat> ठीक है, अब हम बात करते हैं नॉर्मल ब्लैक सॉइल की। तो नॉर्मल ब्लैक सॉइल कहाँ पर है आपका? एक जो मालवा प्लेटो है, मालवा प्लेटो वाला जो रीजन है, उसके अलावा उत्तर जो हमारा मध्य प्रदेश के उत्तरी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ पे उत्तरी जो जिले हैं वहाँ पर आपको नॉर्मल ब्लैक सॉइल मिलेगी। एंड इसके अलावा एक निमाड़ वाला जो रीजन है, निमाड़ वाला रीजन शायद मैंने यहाँ डाला होगा। देखिए जो ये निमाड़, ये जो, ये जो जगह है, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहाँ पे, ये आपके निमाड़ रीजन में आ जाता है and it includes these district. आप इन दोनों मैप को कंपेयर कर पा रहे हैं, ये मैंने इसीलिए आसपास डाले हुए हैं कि ये जो एरिया हुआ ये आपका निमाड़ रीजन हो गया। ठीक है, सो इस निमाड़ रीजन में आपकी नॉर्मल ब्लैक सॉइल मिलती है। इस निमाड़ रीजन में आपकी ब्लैक, नॉर्मल ब्लैक सॉइल मिलती है। एक बार और देख लीजिए इसको, ईस्ट निमाड़ वेस्ट निमाड़ करके यहाँ लिखा हुआ है, एक बार ध्यान से और देख लीजिए। ठीक है, ठीक है, इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो हम बात करेंगे कि लेयर्ड ब्लैक सॉइल या शैलो ब्लैक सॉइल कहाँ मिलती है। तो ये जो शैलो ब्लैक सॉइल है ये छिंदवाड़ा, बैतूल और सियोनी वाले रीजन में मिलती है। छिंदवाड़ा, बैतूल और सियोनी वाले रीजन में आपको यहाँ पे कौन सी सॉइल मिलेगी? लेयर्ड ब्लैक सॉइल या शैलो ब्लैक सॉइल जिसे हम कहते हैं, वो इस रीजन में। तो इस रीजन में आपकी हो गई शैलो ब्लैक सॉइल। ठीक है, ये इस रीजन में आपकी शैलो ब्लैक सॉइल हो गई। इसके अलावा मैंने आपको निमाड़ रीजन में कौन सी बताई? नॉर्मल ब्लैक सॉइल हो गई। यहाँ पे आपकी नॉर्मल ब्लैक सॉइल हो गई, normal black soil, B S समझ लीजिए, ये आपकी नॉर्मल ब्लैक सॉइल हो गई। ठीक है, इसके अलावा नर्मदा सोन वैली और मालवा सतपुड़ा रेंज जो सबसे बड़ा एरिया है, जो आपको पता भी है, वहाँ पे आपकी डार्क ब्लैक सॉइल है, ठीक है। अब देखिए, अगर हम यहाँ पे रिमार्क्स की कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं अगर आपको देखने हैं तो ये लो फर्टिलिटी वाला है। इसमें एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट सारी बुक्स में मिलेगा आपको वो ये है कि 15 सेंटीमीटर से 1 मीटर की डेप्थ है, मतलब ये जो डेप्थ है सॉइल की ये 15 सेंटीमीटर से 1 मीटर वाली डेप्थ है, ठीक है। इसके अलावा my dog so difficult, Raj Yadav ji आप पता नहीं क्या बात कर रहे हैं, ठीक है कोई बात नहीं। अ, यहाँ पे हम ध्यान देते हैं क्रॉप्स की अगर हम बात करें तो ये क्रॉप्स देख लीजिए। इसलिए मैं आपसे बोल रही हूँ कि अगर ये आपने टेबल अपने दिमाग में बिठा लिया है तो इस टेबल के बाद आपको ज्यादा दिक्कत नहीं पड़ेगी। सबसे इंपॉर्टेंट ये रीजन वाला एरिया है कि किस टाइप की काली मिट्टी किस रीजन में मिलती है, किस एरिया में, किन डिस्ट्रिक्ट्स में, किन जिलों में प्राप्त होती है, ठीक है। ये हो गया ब्लैक सॉइल के बारे में। अब मुझे नहीं लगता कि ब्लैक सॉइल में आपको कोई भी दिक्कत आनी चाहिए, ठीक है। अब मैं बात करती हूँ अगर एलुवियल सॉइल की, जिसको हम जलोढ़ मिट्टी के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगर हम जलोढ़ मिट्टी की बात करें तो इनका जो लोकल नेम है, जो यहाँ पे रहने वाले जो लोग हैं, इस एरिया में जो लोग रहते हैं, वो उसको दोमट या कछारी मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब एलुवियल सॉइल क्या होती है, तो देखिए क्या होता है कि जब नदियां पहाड़ों से बहती हैं, या मान लीजिए जब नदियां बहते हुए आती हैं, तो वो अपने साथ में कुछ डिपॉजिट, कुछ मटेरियल, कुछ मिट्टी, कुछ जो चीजें लेकर आती हैं जो वहां जमा हो जाती हैं आगे जाकर लोअर प्लेन्स पर, ठीक है, उससे जो बनता है that is your alluvial soil या जलोढ़ मिट्टी जिसे हम कहते हैं। अब क्योंकि वो डिपॉजिट होती जाती है, ठीक है, जिस जो क्योंकि वो डिपॉजिट होती जाती है इसलिए उसको डिपोजिशनल सॉइल भी कहते हैं। डिपॉजिट मतलब इकट्ठा होती जाती है, तो इसलिए उसको हम डिपोजिशनल सॉइल भी कहते हैं, ठीक है। और अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें, अगर हम स्पेसिफिकली मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में ये जो सॉइल है ये चंबल के, चंबल रिवर, चंबल नदी से जो डिपॉजिट, जो मटेरियल आता है उसके जमा होने से, उसके इकट्ठा होने से, उन डिपॉजिट्स के इकट्ठा होने से एलुवियल सॉइल या जलोढ़ मिट्टी आपकी बनती है, ठीक है। तो ये एरिया जो रहेगा, अब देखो फिर से दो क्लास पहले चले जाते हैं। चंबल जब हमने पहली क्लास करी थी तो मैंने आपको 10 बार बताया था कि चंबल जो है वो किन दो स्टेट्स के बीच की बाउंड्री बनाती है, राजस्थान और मध्य प्रदेश, ठीक है। दीपक कुमार जी आपको, अ, मेलिंग आईडी चाहिए, मैं एक काम करूंगी आखिरी में अपने, अ, अपने अकाउंट से यहाँ पे मेल कर दूंगी, अ, ईमेल आईडी डाल दूंगी, ठीक है। सो ये जो नॉर्दर्न रीजन है, क्योंकि क्या हो रहा है वो राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच की बाउंड्री बना रही है, तो वो नॉर्थ की तरफ है ना। यहाँ देखो, यहाँ पे, यहाँ से चंबल अगर बहती है तो वो राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच की बाउंड्री बना रही है। तो ये एरिया कौन सा है मध्य प्रदेश का, ये नॉर्थ वाला, उत्तर वाला है ना। तो जब यहाँ पे चंबल के डिपॉजिट होने से यहाँ एलुवियल सॉइल या जलोढ़ मिट्टी बन रही है, तो ये एरिया जो नॉर्थ का रीजन है वही होगा ना।
उत्तरी डिस्ट्रिक्ट्स ही होंगे, उत्तरी जिले ही होंगे हमारे। तो हमें एलुवियल सॉइल या जलोढ़ मिट्टी के केस में चंबल का नाम याद रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं अगर मिनरल्स की कॉम्पोजिशन की, वही कि मैं जैसे एक्सप्लेन कर रही थी कि क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो अगर मिनरल कॉम्पोजिशन की बात करूं तो क्या-क्या ज्यादा क्वांटिटी में है, क्या कम क्वांटिटी में है, मतलब जलोढ़ मिट्टी में कौन-कौन से मिनरल्स ऐसे हैं जो ज्यादा मात्रा में हैं और कौन-कौन से ऐसे हैं जो कम हैं। तो अगर ज्यादा की मैं बात करूं तो देखिए ये पोटैश है, और कम की मैं बात करूं तो फॉस्फेट, नाइट्रोजन, ह्यूमस। अब आप एक बात ध्यान रखिए, फॉस्फेट, नाइट्रोजन, ह्यूमस, अगर मैं पिछले उसमें जाऊं तो यहाँ पे भी आपके पास यही चीजें हैं कि क्या चीज कम है, यहाँ पे भी वही चीजें कम है। यहाँ पे जो एक चीज आप पीपीटीज को ध्यान से देखिए, देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज है उसको मैंने हाईलाइट करके रखा हुआ है, हाईलाइट एज इन उसको बोल्ड में लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ratio of sand is to silt is to clay, sand, silt और क्ले का जो रेशियो होता है ये यहाँ पे क्या है, fifty is to twenty is to thirty. ये चीज आपको याद रख लेनी है। जैसे कि मैंने आपको ब्लैक सॉइल में एक चीज बताई थी कि उसका नाम कॉटन सॉइल है, ब्लैक कॉटन सॉइल है, ठीक है, और यहाँ पे आपका कॉटन, सोयाबीन और वीट है। वैसे ही यहाँ पे जो आपको एक चीज याद रखनी है वो रेशियो ऑफ सैंड, सिल्ट और क्ले, ठीक है। ये तीनों का रेशियो क्या है, fifty is to twenty is to thirty, और इसे हम डिपोजिशनल सॉइल बोलते हैं, ठीक है। एंड चंबल हमें याद रखना है कि चंबल एलुवियल सॉइल या जलोढ़ मिट्टी के केस में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जिन लोगों को मेरा ईमेल आईडी चाहिए मैं यहाँ पे एक बार और लिख लेती हूँ, या तो स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि मुझे आगे पढ़ाना है। Channel study dive at the rate Gmail dot com, ठीक है, चैनल ए है ना, A channel study dive at the rate Gmail dot com, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, बार बार मत पूछना। अब आगे पढ़ते हैं कि अगर हम एरिया की बात करें, अब क्योंकि हमने जलोढ़ मिट्टी को, एलुवियल सॉइल को चंबल से रिलेट किया और चंबल जो है वो ऊपर है, तो यहाँ पे नॉर्थ की तरफ है, नॉर्थ वेस्ट की तरफ है, तो यहाँ पे जो जिले होंगे वो नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट वाले डिस्ट्रिक्ट होंगे जो चंबल बेल्ट के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। और एक जो बुंदेलखंड वाला एरिया है वो, तो अगर यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स देखे जाएं, अगर यहाँ पे जिले देखे जाएं तो मुरैना, भिंड, ग्वालियर और शिवपुरी, मुरैना, भिंड, ग्वालियर और शिवपुरी, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं ये वहां के एलुवियल सॉइल वाले, एलुवियल सॉइल एरिया वाले डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इस मैप को देख लो, ये मैंने बोला आपको यहाँ से चंबल बहती है, राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच की बाउंड्री बना रही है, तो यहाँ पे जो नॉर्थ में है ये आपकी जलोढ़ मिट्टी है, ये आपकी जलोढ़ मिट्टी है।
इसके अलावा मैं बात करूँ तो मैंने आपको बताया कि सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश का जो एरिया है वो ब्लैक सॉइल के अंदर है, काली मिट्टी के अंदर है। तो देखिए ये काली मिट्टी है, ये काली मिट्टी है। अब वो फर्क है कि ये डीप काली मिट्टी है जैसा मैंने आपको बताया और ये शैलो एंड मीडियम। लेकिन आप अगर देखें तो इतना एरिया जो है ये काली मिट्टी से ही घिरा हुआ है। यहाँ पे आपकी काली मिट्टी है। तो अगर मैं ये एलुवियल वाला पार्ट हटा दूँ तो इतना मध्य प्रदेश का जो पा-, पार्ट है वो आपका सिर्फ काली मिट्टी से ही घिरा हुआ है। ठीक है, ये हो गया हमारा जलोढ़ मिट्टी। एक बार और अगर ईमेल आईडी देखना है तो देख लीजिए। उसके अलावा इसको हम डिपोजिशनल सॉइल कहते हैं। चंबल की, अ, चंबल जो रिवर है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है। And ratio of sand, silt और क्ले जो है fifty is to twenty is to thirty, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Mixed soil या मिश्रित मिट्टी, अगर ये किसी ने कोई नहीं भी जानता है तो भी इसके नाम से समझ जाएगा कि मिक्स्ड सॉइल या मिश्रित मिट्टी क्या होती है। ठीक है, मिक्स्ड सॉइल या मिश्रित मिट्टी क्या होती है। जस्ट अ सेकेंड, आप लोगों को कोई डाउट है अगर या ईमेल आईडी किसी को दिक्कत आ रही है तो एक बार देख लीजिए। प्रियंका प्रजापति जी यहाँ पे बता रही हैं कि river of Ganga carried maximum alluvial soil. हाँ, अगर हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो डेफिनेटली गंगा जब आती है तो गंगा सबसे ज्यादा एलुवियल सॉइल, सबसे ज्यादा मिट्टी वहाँ से लेकर आती है, एलुवियल मिट्टी लेकर आती है साथ। ठीक है, लेकिन अगर हम यहाँ पे मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में जो नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट एरिया है वहाँ पे चंबल बहती है, तो इसलिए हमने यहाँ पे चंबल को याद रखा है। जब हम इंडिया की ज्योग्राफी पढ़ेंगे स्पेसिफिकली तब हम वहाँ पे गंगा की बात करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मिक्स्ड सॉइल या मिश्रित मिट्टी, यार नाम ही इसका मिक्स्ड सॉइल है। मिक्स्ड मतलब सब मिला जुला है, इसमें सारा कचरा यहीं पर है। कचरा मतलब सारी प्रकार की मिट्टियाँ यहीं पर हैं। सो बेसिकली मिक्स्ड सॉइल जो है it is a mixture of red, yellow and black soil. इसमें रेड यानी लाल, पीली और काली तीनों तरह की मिट्टी जो है वो यहाँ पर मिल जाती है, इसलिए उसको मिक्स्ड सॉइल या मिश्रित मिट्टी कहते हैं। ठीक है, एंड क्योंकि यहाँ पे तीनों हर प्रकार की है तो यार हौच-पौच हो गया ना, थोड़ा कचरा हो गया, इसलिए समझ लो कि यहाँ पे जो फर्टिलिटी है वो थोड़ी कम है। It is relatively less fertile, काफी ज्यादा यहाँ पे हौच-पौच कचरा हो गया तो इसलिए ये थोड़ी सी कम फर्टाइल हो गई। ठीक है, फिर से वहीं आ गए हम कि यहाँ पे क्या नहीं है, फॉस्फेट्स, नाइट्रोजन एंड ह्यूमस यहाँ पे नहीं है। <clears throat> <clears throat> राकेश जी आपको पीपीटी मिल जाएगी, मैं यहाँ या तो आप मेल कर दीजिएगा मुझे तो मैं भेज दूँगी, अगर आप टेलीग्राम ग्रुप पर नहीं है तो, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो दो इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं वो मेज और ज्वार है, मेज और ज्वार है, ठीक है। और ये मिट्टी कहाँ पर मिलती है? ये मिट्टी आपको विंध्यन रेंज पर मिलेगी, ये मिट्टी आपको विंध्यन रेंज पर मिलेगी। <clears throat> आई एम सॉरी, यहाँ एक बार दो मिनट का टाइम दीजिए मुझे, ठीक है। <clears throat> एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपका छूट जाएगा इसलिए मैं उसको बता देती हूँ। <clears throat> हाँ ठीक है। सो आपका ये एलुवियल सॉइल, ये हो गया आपका एलुवियल सॉइल वाला मैप, ये एरिया, ये आपका ब्लैक सॉइल, ठीक है। इसके बाद अगर मैं मिश्रित मिट्टी की बात करूँ तो विंध्यन रेंज बताया मैंने, ठीक है। यहाँ पर कुछ एरिया है जहाँ पे मिक्स्ड सॉइल आपको मिलेगी, ठीक है। इस मैप में थोड़ा सा समझ लिए कि इस इधर भी आपको थोड़ी सी मिश्रित मिट्टी मिलेगी, ठीक है। अब हम आते हैं रेड येलो सॉइल पर, रेड येलो सॉइल पर, ठीक है। तो जो रेड येलो सॉइल वाला जो एरिया है <clears throat> इसके बारे में पढ़िए। सबसे ऊपर क्या लिखा है कि भैया this is the second largest soil in MP. अब मैं यहाँ पे दो सेकंड का ब्रेक ले रही हूँ, आप मुझे बताइए कि फर्स्ट लार्जेस्ट सॉइल कौन सी है। किसी एक ने भी गलत किया तो डांट पड़ेगी, ठीक है। लार्जेस्ट सॉइल इन एमपी कौन सी है, जल्दी से बताइए, जल्दी बताइए। सो गए क्या सब लोग? कोई कमेंट क्यों नहीं कर रहा है? कोई लाइव चैट पे कोई है क्यों नहीं? Raj Yadav ji maps are really good, ठीक है। मैप्स का अलग से अपन एक पीपीटी बना लेंगे जिसको अपन एग्जाम जाने के एक दिन पहले आप देखिएगा, आपको हेल्प करेगा, ठीक है। आकाश शर्मा जी, आयुषी दुबे, दिव्या, राकेश, कंचन, रिया, रागिनी, चलो ब्लैक सॉइल काफी बढ़िया। ये कौन है alluvial soil? Bahadur Singh ji alluvial soil नहीं है। लेक्चर फिर से सुनिए या ध्यान से सुनिए, ठीक है। सेकेंड लार्जेस्ट सॉइल अगर हो गई तो ये हो गई हमारी रेड येलो सॉइल, अदरवाइज हमारी जो फर्स्ट है that is your black soil, इतनी बार बता दिया, ठीक है। बाकी सब ध्यान से सुन रहे हैं, वेरी गुड, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं कि पुअर, यहाँ पे पुअर मतलब क्या नहीं है इस सॉइल में? यार फिर से यही नहीं है, यहाँ की किसी सॉइल में नहीं है क्या? फॉस्फोरस, नाइट्रोजन, ह्यूमस यहाँ पे फिर से नहीं है। एंड इसी कारण आप देखिए कि ये सॉइल जो है ये कंपैरेटिवली लेस फर्टाइल है, मतलब ये कंपैरेटिवली यहाँ पे बिल्कुल ये प्रेजेंट ही नहीं है, काफी पुअर मात्रा में ये चीजें हैं यहाँ पे। इस कारण से क्या होता है कि क्योंकि हमारे मिट्टी में ये सारे मिनरल्स हैं ही नहीं, जिस कारण से हमारी मिट्टी लेस फर्टाइल हो रही है। तो इसलिए यहाँ पे it is not generally suitable for cultivation. तो यहाँ पे हम कुछ उगा ही नहीं पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जनरली ये सूटेबल नहीं है कल्टीवेशन के लिए, ठीक है। तो आपका जो रेड येलो वाला एरिया है वो यहाँ के कुछ एरिया है जहाँ पे आपको रेड येलो सॉइल यानी कि लाल पीली मिट्टी जो है वो यहाँ पर मिलती है, ठीक है। <clears throat> इस, इस जगह पर मिलेगी। अब ये लाल और येलो का मतलब क्या है? मैंने इसको लाल और येलो क्यों बोला, मैं इसको रेड या येलो सॉइल क्यों बोल रही हूँ? मैं इसे येलो इसलिए बोल रही हूँ कि इसमें एक केमिकल जिसे हम कहते हैं फेरिक ऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड के नाम से जिसे हम जानते हैं वो इसमें प्रेजेंट होता है। एंड because of this, इसके प्रेजेंट होने के कारण, it is because of the presence of ferric oxide कि ये येलो इन कलर है, ठीक है। इसके अलावा it is red due to oxidation of iron. अब क्या होता है, आयरन है, आयरन का ऑक्सीडेशन जब हो जाता है, आयरन का ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन को क्या बोलते हैं हिंदी में मुझे नहीं पता, ऑक्सीडेशन जब हो जाता है तो ये लाल कलर का हो जाता है, जिस कारण से मिट्टी भी लाल हो जाती है, ठीक है। तो इसलिए ये लाल कलर का है एंड इसलिए ये पीला कलर का है। ये दो रीजंस यहाँ पे दिए गए हैं। एंड ये जो मिट्टी है ये poor in phosphorus, nitrogen and humus तो है, लेकिन this is rich in iron oxide, this is rich in iron oxide, ठीक है, रिच इन आयरन ऑक्साइड। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो इस सॉइल में एक बुराई क्या है, लीचिंग प्रोसेस जानते हैं कोई? लीचिंग जानता है कि लीचिंग क्या होता है? यार आप लोगों को पता होना चाहिए कि लीचिंग क्या होता है, ठीक है। तो लीचिंग का जो कॉन्सेप्ट है, अगर आपको ये नहीं पता है तो बताइएगा, इसको मैं अगले लेक्चर में जिन लोगों को नहीं पता है उनको एक्सप्लेन करूँगी, और एक बार कोशिश करिए पढ़ने की, पता होगा, ठीक है। लीचिंग का जो कॉन्सेप्ट है उस कारण से यहाँ पे इस मिट्टी में काफी बुरा असर पड़ता है, जिस कारण से क्रॉप्स जो हैं वो सूटेबल नहीं रह जाती हैं आपके कल्टीवेशन के लिए, ठीक है। आकाश शर्मा जी एक हमको चीज दे रहे हैं एज फैक्ट कि फॉस्फोरस नाइट्रोजन एनपीके जो है, डेफिनेटली एनपीके जो है दैट वो तो इंडिया की ही प्रॉब्लम है कि पूरी हमारी जितनी soils हैं मोस्टली soils में आपको एनपीके का कंटेंट कम मिलेगा। जब एनपीके का कंटेंट कम मिलेगा, जिसके कारण हमें क्या करना पड़ता है, बहुत ज्यादा फर्टिलाइजर्स यूज करने पड़ते हैं इन सारे मिनरल्स को ऐड करने के लिए। तो जब हम फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं, फिर फर्टिलाइजर्स हम एक्सेसिवली यूज कर देते हैं, जिस कारण से हमारी क्रॉप्स को और नुकसान पर पहुँचता है, ठीक है।
चलिए, ये हो गया आपका red yellow soil which is the second largest soil. तो हमारी फर्स्ट लार्जेस्ट हो गई, देखो इतने एरिया में ब्लैक सॉइल, ठीक है, और सेकेंड लार्जेस्ट मैंने आपको बता दी रेड एंड येलो सॉइल। जो रेड एंड येलो सॉइल वाला एरिया है दैट इज दिस एरिया. इस एरिया में आपको देखो यहाँ पे ये रेड एंड येलो सॉइल लिखा तो हुआ है, इसमें बीच में यहाँ पे मिश्रित वाली सॉइल भी आती है, तो आप ध्यान रखें कि रेड येलो सॉइल इस मैप में जो दिया है उसमें से थोड़ा एरिया जो है ऊपर का वो आपका मिश्रित सॉइल वाला है, मिक्स्ड सॉइल वाला है, ठीक है। इसके बाद मैं बात करूँगी लैटेराइट सॉइल की। लैटेराइट सॉइल को ला-, हिंदी में भी हम लैटेराइट सॉइल ही कहते हैं, लैटेराइट मिट्टी के नाम से ही जानते हैं, ठीक है। <clears throat> बस क्लास खत्म होने वाली है, जल्दी से रैप अप करते हैं, एक घंटा हो गया है हमारी क्लास को ऑलमोस्ट, ठीक है। तो ये इसको टी सॉइल के नाम से जानते हैं as a fact and local name इसका भाटा, ठीक है। अब लैटेराइट कहाँ से आया, लैटेराइट क्यों बोला मैंने? लैटेराइट जो है इट इज डिराइव्ड, ये एक लैटिन वर्ड से आया है जिसका नाम, जिसको हम लेटर बोलते हैं, ठीक है। And it means brick, it means brick, brick मतलब ईंट, इसलिए हमने स्टार्टिंग में देखा था, यहाँ पर देखिए कि जब मैं लैटेराइट सॉइल की बात करती हूँ तो मैं ईंट की बात करती हूँ, ठीक है। तो लेटर यानी लैटिन वर्ड ब्रिक, ठीक है, वहाँ से आया, इसलिए हम उसको लैटेराइट सॉइल बोलते हैं। And this covers approximately 4% of the state of Madhya Pradesh. MP का अप्रॉक्सीमेटली 4% ये यहाँ पे कवर कर रहा है। अब अगर लैटेराइट सॉइल की बात एक और चीज देखी जाए तो इसमें एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जो ये है वो, वो है कि सैंड और स्टोन ये इसमें बहुत ज्यादा क्वांटिटी में, बहुत ज्यादा मात्रा में मिलता है, ठीक है। ये बहुत ज्यादा मात्रा में सैंड और स्टोन मिलता है। अब ये सैंड और स्टोन, स्टोन से क्या करेंगे, बिल्डिंग बनाएँगे, कुछ कंस्ट्रक्ट करेंगे, और क्या कर सकते हैं। So it is because of this that it is suitable for construction, ठीक है। इन जगहों पर कंस्ट्रक्शन किया जा सकता है जहाँ पे इस तरह की मिट्टी प्रेजेंट होती है, जहाँ पे लैटेराइट सॉइल आपकी प्रेजेंट होती है, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे मैप कहाँ गया, मैप नहीं है, मैप फिर आगे दिखाती हूँ मैं। और यहाँ के अगर हम कॉम्पोजिशन की बात करें तो कॉम्पोजिशन में क्या रिच है, मतलब कॉम्पोजिशन में क्या है, कॉम्पोजिशन में क्या थोड़ी कम मात्रा में है एंड it lacks फर्टिलिटी। तो अगर हम बात करें तो रिच मतलब काफी ज्यादा इसमें iron oxide and aluminium present है, आयरन ऑक्साइड इसमें काफी ज्यादा मात्रा में प्रेजेंट है। लैटेराइट सॉइल, टी सॉइल या भाटा के नाम से हम इसको जानते हैं। लेटर मतलब ब्रिक से आया ये, ठीक है।
बी पॉजिटिव मैम कल का टाइम बता दीजिए आपकी क्लास का, पॉसिबली 5:30 ही होनी चाहिए, एक बार और मैं कंफर्म कर दूंगी कल, ठीक है। काफी कोऑर्डिनेट करना पड़ता है इसलिए प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। अब हमने ये लैटेराइट सॉइल कर दी। अब देखो सॉइल से रिलेटेड, क्योंकि क्लास का टाइम खत्म हो रहा है एंड आप लोगों को, आप लोगों को खुद से भी पढ़ना होगा, तो सॉइल से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट्स हैं तो मुझे मेल कर दीजिए। ईमेल आईडी बता चुकी हूँ, दो तीन लोग प्लीज ईमेल आईडी लिख दो, तब तक मैं यहाँ पे फैक्ट्स की बात करती हूँ। अब ये फैक्ट्स हम पढ़ लेंगे जिससे हमें डायरेक्टली क्वेश्चंस आ जाएंगे और हम वो एमसीक्यूज लगा सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं बस यहाँ पढ़ रही हूँ, अदरवाइज मैं आपको जब पीपीटी मेल करूंगी तो पढ़ लीजिएगा, and I am pretty sure आप लोगों को ये सब पता है, ठीक है। तो यहाँ पे रेड सॉइल की बात करें तो अभी हमने देखा कि हमारे यहाँ के अप्रोक्सीमेटली सारी सॉइल्स में ह्यूमस नहीं है और नाइट्रोजन नहीं है। So red soil has a deficiency, red soil में कमी है ह्यूमस की और नाइट्रोजन की, ठीक है, हो गया ये फैक्ट। इसके अलावा अगर हम बात करें सो एलुवियल सॉइल यानी जलोढ़ मिट्टी की जब हमने बात करी, so it is formed by the deposition of Chambal river. Chambal river को मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, बस इसको याद रखिए कि यहाँ पे इसके कारण जो डिपोजिशन होता है, ठीक है, उससे आता, उससे बनती है ये एलुवियल सॉइल, एंड इसलिए हम इसको डिपोजिशनल सॉइल के नाम से भी जाते हैं। मैम सॉइल टॉपिक नहीं दिया है कहीं, अगर हाँ सॉइल टॉपिक एग्जैक्टली नहीं दिया है कहीं स्पेसिफिकली, अ, अ, उसमें, अ, आपके सिलेबस में, लेकिन फॉरेस्ट वाला जो एरिया है उसके अंदर सॉइल कवर होता है, तो अगर मैं उसको छोड़ दूंगी और उससे क्वेश्चन आ गया तो आप बाद में पछताएंगे, तो इसलिए उसको कवर करना पड़ेगा, ठीक है। Alluvial soil has a deficiency, again देखिए एलुवियल सॉइल इसमें भी डेफिशिएंसी है, ठीक है। एलुवियल सॉइल कवर्स, चलो ये तो काफी ज्यादा फैक्ट हो गया कि 30 लाख एकड़ एरिया जो है ये कवर करता है। अब अगर एक बात जो वहां पे पहले छूट गई थी कि एलुवियल सॉइल का पीएच कितना होता है, यार पीएच तो बचपन में केमिस्ट्री में पढ़ा था, पीएच पता होना चाहिए कि पीएच की रेंज क्या होती है, 7 से ऊपर क्या है, 7 से कम क्या है, 7 क्या है, ठीक है। सो एलुवियल सॉइल का pH value is seven, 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 सात सात, हम लोग सात सात पढ़ रहे हैं, याद कर लो 7, इसका पीएच क्या है, एलुवियल सॉइल का पीएच है 7, ठीक है। <clears throat> अभी हमने इसके पहले सैंड, सिल्ट और क्ले का रेशियो किसके लिए देखा था, हमने देखा था एलुवियल सॉइल के लिए fifty is to twenty is to thirty, ठीक है। ये यहाँ पे उनने इसको एग्जैक्ट नंबर्स में दे दिया है fifty is to twenty is to thirty की जगह कि fifty is to nineteen point six is to twenty nine point four. तो जिसको ये याद हो जा रहा है वो ये याद रख लो, जिसको वो याद हो जा रहा है नंबर वो वो याद रख लो, है आसपास ही है, एक ही चीज ऑलमोस्ट, ठीक है। इसके बाद Priyanka ji thank you so much, आप इतना, इतनी बार आपने लिख लिया है, इतनी बार कर दिया है।
राज यादव जी कह रहे हैं संडे को छुट्टी तो नहीं है। संडे मतलब कल ही है ना संडे, अभी तक तो फिलहाल कोई छुट्टी नहीं है, पढ़ने से कभी छुट्टी होती ही नहीं है, पढ़ना तो है ही, सो नहीं होगी छुट्टी, ठीक है। इसके बाद मस्टर्ड एंड वीट की बात करें तो एलुवियल सॉइल में मस्टर्ड और वीट आपकी दो इंपॉर्टेंट क्रॉप हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं फर्टिलिटी की, तो अगर हमने जितनी भी क्रॉप्स पढ़ी हैं उसमें अगर हम बात करें कि सबसे ज्यादा फर्टिलिटी किस क्रॉप की होती है, तो सबसे ज्यादा फर्टिलिटी जो है वो है आपकी एलुवियल सॉइल की। याद रखिए ब्लैक सॉइल सबसे ज्यादा है, लेकिन एलुवियल सॉइल सबसे ज्यादा फर्टाइल है। सबसे ज्यादा फर्टाइल या क्रॉप्स की ग्रोथ के लिए सबसे अच्छी जो सॉइल है that is your alluvial soil, ठीक है, ठीक है। मैंने रजनी जी आपको मैंने बताया कि कंपैरेटिवली अगर हम बात करें, ठीक है, कंपैरेटिवली अगर हम फर्टिलिटी की बात करें, ऐसा नहीं कह रही हूं मैं कि एलुवियल सॉइल आपकी बेस्ट सॉइल है, फर्टिलिटी की कंपैरेटिवली अगर हम बाकी सॉइल से कंपेयर करें, बाकी मिट्टियों से कंपेयर करें, तो इसकी फर्टिलिटी सबसे ज्यादा है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो देखिए आ गया कि black soil covers the maximum area, ठीक है। ब्लैक सॉइल का कलर ब्लैक क्यों है, तो कोई ना कोई तो रीजन होगा। ला, लाल लाल मिट्टी को हमने बोला कि वो फेरिक ऑक्साइड आयरन ऑक्साइड होता है, ठीक है, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। इसके बाद ब्लैक सॉइल की बात करें तो ये 61% मैक्सिमम एरिया ना, सो 61% की बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद ब्लैक सॉइल को हम कॉटन सॉइल बोलते हैं, तो यार कॉटन क्रॉप के लिए सूटेबल होगी, ये सब आपको पता है। पीएच वैल्यू बता दी ब्लैक सॉइल का, हमने पहले डिस्कस कर लिया कि इसको रेगूर सॉइल के नाम से जानते हैं। Then again हम डेफिशिएंसी की बात करें, अब आप बोलोगे कि मैं जल्दी जल्दी क्यों पढ़ा रही हूँ, तो ये पूरा पढ़ा चुकी हूँ मैं, ठीक है। डेफिशिएंसी इसकी फॉस्फेट, नाइट्रोजन, ऑर्गेनिक मैटर सभी सॉइल की है, तो यहाँ पे भी कम है यार, ठीक है। Black soil is formed by the breaking of basalt rock, ये भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो सॉइल इरोजन, अब अगर मैं बात करूं सॉइल इरोजन की, तो सॉइल इरोजन जो है ये बेसिकली पूरे मध्य प्रदेश की प्रॉब्लम है। तो चंबल के जो रिवाइन्स हैं, चंबल में रिवाइन्स फॉर्म होती हैं चंबल रिवर के कारण, तो यहाँ पे थोड़ी सी सॉइल इरोजन की प्रॉब्लम मध्य प्रदेश में मध्य भारत प्लेटो में देखी जाती है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं the colour of red yellow soil जो है that is due to the presence of ferric oxide. Ferric oxide के पास आकाश शर्मा जी इतना ज्यादा आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे देंगे तो लोग लिख भी नहीं पाएंगे, एंड मेरे को मुझे सुनने की जगह वो आप लोग आपके फैक्ट्स ही देखते रहेंगे, तो इतना इतनी ज्यादा डिटेल्स मत दीजिए, मुझे भी थोड़ा पढ़ा लेने दीजिए प्लीज, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि कलर ऑफ रेड सॉइल जो है it is due to the presence of ferric oxide, but अच्छा है आपको इतने ज्यादा फैक्ट्स पता है। इंडियन ज्योग्राफी कब से स्टार्ट करेंगे, इंडियन ज्योग्राफी का भी मुझे आइडिया नहीं है, जैसे ही मुझे पता चलेगा मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। इसके बाद ये हो गया, हमारे फैक्ट्स कवर हो गए हैं। So this is all for today. I hope यहाँ पे किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक दो क्वेश्चंस कर लेते हैं फिर क्लास खत्म करते हैं। लो भैया फिर से लिख देती हूँ, channel studdydive@gmail, ठीक है। ये देख लो, जिस जिसको जो जो दिक्कत है पूछ लेना, ठीक है। अब मैं कहाँ रहती हूँ? मैं इंडिया में रहती हूँ, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चंस कुछ कुछ हैं, क्वेश्चंस के जवाब दीजिए मुझे। सबसे पहला क्वेश्चन जो मुझे इस बुक में दिख रहा है उसका ना वो क्वेश्चन है which is the largest soilsofmp। Please बता दो लार्जेस्ट soilsofmp क्या है? लार्जेस्ट soilsofmp क्या है? योगेश जी मेरे बारे में मैं आपको बता देती हूँ कि मैं आपको यहाँ ज्योग्राफी पढ़ा रही हूँ और थोड़े कुछ दिन मैं आपको ज्योग्राफी पढ़ाऊंगी जब तक आप लोग बोर नहीं हो जाते, ठीक है। ब्लैक सॉइल, वेरी गुड, सबने जवाब दे दिया। Now tell me, black soil covers how much area of the state? कितना परसेंटेज एरिया जो है वो ब्लैक सॉइल, काली मिट्टी आपके मध्य प्रदेश का कवर करती है? काली मिट्टी कितना परसेंट कवर करती है? बी पॉजिटिव, थैंक यू, आपने इतनी बार लिख दिया मेरा ईमेल आईडी, ठीक है। यहाँ पे जवाब दीजिए, मुझे दिख ही नहीं रहा है आप लोगों का। 61%, वेरी गुड, 61% आ गया, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब मुझे बताइए कि एलुवियल सॉइल जो है वो कौन लेके आता है? हवा लेकर आती है, पानी लेकर आती है, या चट्टाने रॉक्स लेकर आती हैं, या ऑल ऑफ द अबव? जल्दी बताइए, एयर, वाटर, रॉक्स या all of the above? Chambal river, ठीक है। सो जिन लोगों ने चंबल रिवर आंसर दिया, ये याद रखिए कि it is basically river, and अगर हम मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं तो क्वेश्चन में अगर चंबल मेंशन्ड है then it has to be Chambal river, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो मुझे बता दीजिए कि क्या बताएंगे कि कौन से, हाँ, तो सॉइल इरोजन जो है, सॉइल इरोजन जो है वो बेसिकली मध्य प्रदेश में किस रिवर के कारण होता है? किस रिवर के कारण सॉइल इरोजन हो रहा है? सॉइल इरोजन की अगर मैं बात करूं तो किस रिवर के कारण मैक्सिमम सॉइल, देखो सॉइल इरोजन काफी रिवर्स के कारण होता है, लेकिन मैक्सिमम अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा सॉइल इरोजन किस रिवर के कारण हो रहा है?
चंबल के कारण। वेरी गुड, आप लोगों ने सबने सही आंसर दिया। अब मुझे बताइए कि लैटेराइट सॉइल जिसे हम कहते हैं या लैटेराइट मिट्टी जिसे हम कहते हैं, ठीक है, आप सबका आंसर सही है। लैटेराइट मिट्टी जिसे हम कहते हैं वो हमारे मध्य प्रदेश का कितना परसेंट एरिया कवर करता है? कितना परसेंट एरिया कवर करता है लैटेराइट मिट्टी? ठीक है, जल्दी से बताइए। आखिरी क्वेश्चन है, क्लास खत्म करती हूँ मैं, काफी टाइम हो चुका है क्लास को। एक डिसलाइक भी कर दिया है। ओके, आई ट्राई, जल्दी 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 बताइए laterite soil. So basically laterite soil जो है आपका, लैटेराइट मिट्टी जो है वो मध्य प्रदेश का चार percent area, four percent, four, four percent area जो है। Very good Prema ji, Anika, Riya, Divyansh, Shivam, Ravi, Ankit, very good. Four percent area जो है वो हमारी लैटेराइट मिट्टी कवर करती है। ठीक है, सो ये था हमारा आज का सॉइल वाला चैप्टर। कोई भी डाउट, देखो मैंने मैक्सिमम मेल्स को कल रिप्लाई करने की कोशिश करी है। अगर आप लोगों को और डाउट्स हैं और कोई क्वेरीज हैं तो मुझे इस ईमेल आईडी पर मेल कर दीजिए। आप लोगों को मैं आज के लेक्चर का जो पीपीटी है वो मैं चा-, Telegram Channel पर डाल दूंगी। जो लोग टेलीग्राम पर नहीं है वो मुझे मेल कर दीजिए तो मैं यहाँ पे भेज दूंगी, मेल पे आपको, अ, रिप्लाई कर दूंगी। और this was all for today. कल हम लोग डेफिनेटली मिलेंगे एंड क्लास का टाइमिंग एक बार टेलीग्राम ग्रुप पर चेक कर लीजिएगा, पर इसी टाइम पे होगा, एज इन 5:30 अराउंड ही क्लास रहेगी। ठीक है, so this was it. Have a good day and like कर दीजिए सेशन को।
Silence speaks and I hear you calling out.